Stock journey में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में डिस्कशन करने वाले हैं बजाज इलेक्ट्रिक के बारे में। यहां पर हम डिस्कस करेंगे क्या होने वाले हैं इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स, क्या होंगे टारगेट्स एंड क्या स्ट्रेटजी हम लेकर चलें सेकेंड ऑफ मई के लिए। तो शुरू करते हैं दोस्तों, बात करते हैं कल के 15 मिनट्स चार्ट की। देखिए, जैसे ही स्टॉक ओपन होता है सबसे पहले तो एक ग्रीन बुलिश कैंडल स्टॉक ने बनाकर दिखाई थी, लेकिन उसके बाद गिरावट देखने को मिलती है और सेम रेंज में ही ट्रेड करता हुआ नज़र आता है। 1097 पर क्लोजिंग कल के दिन देखने को मिली। थ्री आवर्स चार्ट पर अगर हम स्टॉक को देखते हैं तो देखिए यहाँ पर ऊपर की तरफ स्टॉक ने एक हाई बनाया था ग्यारह सौ पचपन रुपये का, यहीं से एक करेक्शन दिखाई है और अभी देखिए धीरे धीरे स्टॉक ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन नीचे की तरफ एक सपोर्ट पर ध्यान रखें 1077 का सपोर्ट अगर फिर से गिरावट आती है और ये सपोर्ट ब्रेक होता है तो एक हज़ार पचास रुपये की तरफ गिरावट देखने को हमें मिल सकती है। लेकिन ऊपर की तरफ अगर तेज़ी आती है तो सबसे पहले टारगेट स्टॉक अचीव करेगा 1125, फिर 1130। तो ये दो इम्पोर्टेंट टारगेट्स ऊपर की तरफ लेकर चल सकते हैं बजाज इलेक्ट्रिक में। अगर तेज़ी आती है तो जल्द ही आने वाले कुछ ट्रेडिंग सेशंस में ही ये टारगेट अचीव होगा। देखिए, बात करें इन लेवल्स पर बाइंग करना है या नहीं, तो हमारे हिसाब से अभी भी वेट एंड वॉच की स्ट्रेटजी आपको अपनानी है। ऊपर की तरफ एक रेजिस्टेंस लेवल है दोस्तों ग्यारह सौ चौदह रुपये का, जब तक स्टॉक इसको ब्रेक नहीं करेगा कोई भी तेज़ी हमें नहीं देखने को मिलने वाली। तो इसके ऊपर ऊपर आप चाहें तो एक स्विंग ट्रेड लेकर चल सकते हैं, लेकिन अभी थोड़ा वेट करके यहाँ पर हमें चलना पड़ेगा। तो यही स्ट्रेटजी हमें अपनानी है बजाज इलेक्ट्रिक में। स्टॉप लॉस लगाकर ज़रूर काम करें। तो यही बताने के लिए वीडियो बनाई थी। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।